नमस्कार दोस्तों, मैं Kinjal Choudhary स्वागत करता हूं आप सभी का PathFinder पर। तो दोस्तों आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के उपरांत आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे और साथ ही साथ ये मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगी। तो जल्दी से जाइए वहां पर जाके भी फॉलो जरूर करें। दोस्तों Unacademy में अगर आप देखें तो हमारे साथ इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स जुड़े हुए हैं और इनके द्वारा बनाया गया ढेर सारा कोर्स है, ये सारा कोर्स आपको उपलब्ध हो जाएगा। इस वक्त दोस्तों हम रिपोर्ट एंड विन प्रोग्राम भी रन कर रहे हैं, जिसके तहत Unacademy के चैनल्स में कहीं भी यूट्यूब में अगर आपको कोई भी फैक्चुअल इनकंसिस्टेंसी मिलती है या फिर एजुकेटर कुछ ऐसी बात कहते हैं जो उनको नहीं कहना चाहिए, तो आप उनको अगर फर्स्ट वन है रिपोर्ट करने के लिए तो आपको रिपोर्ट भी किया जाएगा। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश को saffron cultivation का हब बनाने की दिशा में कुछ प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तो हो सकता है आने वाले दिनों में हिमाचल प्रदेश इंडिया का एंड हो सकता है दुनिया का सैफ्रॉन हब बन जाए। सैफ्रॉन यानी केसर, जिसको खाने के लिए आपने देखा होगा केसर वाली दूध या फिर काफी मिठाइयों में भी डाला जाता है। तो वही केसर की बात आज करेंगे, कैसे सैफ्रॉन प्रोडक्शन हो रहा है और क्या प्लान है, सीएसआईआर इसमें क्या कर रही है। तो चलिए इस बारे में जानकारी इकट्ठा करते हैं। तो दोस्तों अगर हम इंडिया में देखें saffron cultivation, तो वो जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के पंपोर और किश्तवाड़ रीजन में उगाई जाती है। दोस्तों अगर इस इलाके में देखें तो 3000 हेक्टेयर इलाका लगभग saffron cultivation के लिए डिवोटेड है एंड 8 से 10 ton of saffron cultivation and production यहां पर हो रही है। प्रोडक्शन दोस्तों देखें तो बढ़ नहीं रही है, काफी ज्यादा एक अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी पर इस वक्त चल रही है। तो 8 से 10 टन ऑफ सैफ्रॉन प्रोडक्शन हो रहा है। पर दोस्तों देश में 100 टन का डिमांड है लगभग सैफ्रॉन का, तो इसलिए दोस्तों हम ईरान से इंपोर्ट करवाने पर मजबूर हैं। और अगर आप देखें तो सैफ्रॉन की कीमत 2.5 से 3.5 लाख रुपए किलो होती है। तो आप सोच सकते हैं सैफ्रॉन फार्मर्स अगर इसको इंडिया में ही उगाना शुरू करें तो डबलिंग फार्मर्स इनकम की हम बात करते हैं तो उसको अचीव कर पाएंगे because of saffron production. And जो फार्मर्स हैं अगर वो इसको उगाएं तो काफी ज्यादा उनकी इनकम बढ़ सकती है। तो दोस्तों अगर हम सैफ्रॉन देखें तो वो एक फूल होता है, क्रॉकस सैटिवस, आप यहां भी फोटो में देख सकते हैं बच्चे ये फूल उगा रहे हैं। तो ये जो फूल है दोस्तों, इस फूल का स्टिग्मा, स्टिग्मा यानी female part of the flower, आप देख रहे हैं यहाँ पे ये स्टिग्मा निकला हुआ है, इसमें भी आप देख रहे हैं, यहां पर भी आप देख रहे हैं ये जो स्टिग्मा है कुछ ऐसा ही देखने में है सैफ्रॉन। दोस्तों ये जो स्टिग्मा है ये female part of the flower है और इसी को कल्टीवेट किया जाता है। सैफ्रॉन दोस्तों अगर हम केमिकली देखें तो इसमें तीन केमिकल्स मेजरली जो इसको इसका कलर, टेस्ट और सुगंध, एरोमा देते हैं, क्या है वो? क्रोसिन, Pyrocrosin, sorry picrocrocin and safranal. तो ये तीन केमिकल्स हैं जो कि इसको इसका कलर, टेस्ट और एरोमा के लिए जिम्मेदार हैं। दोस्तों अगर हम saffron cultivation की बात करें तो किसान तक क्या पहुंचाना है हमें? हमें ये सैफ्रॉन का कॉर्म पहुंचाना है। ये आप देख रहे हैं बल्ब, तो इसी को कहते हैं दोस्तों कॉर्म। हर पौधे का होता है, तो हमें सैफ्रॉन का कॉर्म किसान तक पहुंचा दें अच्छे क्वालिटी का, तो वो उगा पाएगा और इससे अपनी इनकम बढ़ा पाएगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें सैफ्रॉन कॉर्म की, तो सबसे बड़ी बॉटल नेक है सैफ्रॉन में, हम डिजीज फ्री सैफ्रॉन कॉर्म किसान तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। मेजरली जो सैफ्रॉन हो रहे हैं वो अच्छे क्वालिटी के नहीं होते हैं और उनमें काफी ज्यादा बीमारियां लग जा रही हैं। तो जरूरी है वो डिजीज फ्री सैफ्रॉन कॉर्म वहां तक पहुंचे। तो इसके लिए दोस्तों CSIR, Council for Scientific and Industrial Research, CSIR की एक लैब है Institute of Himalayan Bio Resource Technology, Palampur, Himachal Pradesh. तो उन्होंने दोस्तों एक टिश्यू कल्चर फैसिलिटी इनॉग्रेट की है। और टिश्यू कल्चर फैसिलिटी से आपको कुछ डाउट होंगे तो आपको बता दूं, टिश्यू कल्चर लैबोरेटरी कुछ एक लैब है जहां पे प्लांट्स ग्रो किए जा किए जाते हैं आर्टिफिशियली रेगुलेटेड क्लाइमेट चैम्बर्स में, और वहां पर जो प्लांट्स ग्रो किए जाते हैं उनसे उन पर रिसर्च किया जाता है एंड उन प्लांट्स के जरिए से ब्रीडिंग भी की जाती है एंड उसको फर्दर मल्टीप्लिकेशन करके किसान तक एंड पहुंचा सकते हैं, सैफ्रॉन कॉर्न पहुंचा सकते हैं। तो दोस्तों सीएसआईआर के आईएचबीटी लैब ने नया एक टिश्यू कल्चर फैसिलिटी इनॉग्रेट किया है और इसके द्वारा आने वाले दिनों में ये साढ़े तीन lakh disease free saffron corm per annum किसान तक पहुंचा पाएंगे। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी नंबर है और इस वजह से किसान के पास अच्छे क्वालिटी का सैफ्रॉन आना शुरू हो जाएगा। कहां के किसान? हिमाचल प्रदेश में। दोस्तों हिमाचल प्रदेश में कुछ वैसे इलाके चुने गए हैं जहां पर उनकी क्लाइमेट कुछ जम्मू कश्मीर के कश्मीर वैली के क्लाइमेटिक रीजन से मिलती जुलती है, जहां पर सैफ्रॉन उगाया जाता है। तो कौन कौन से हैं वो? तो दोस्तों पहला है चंबा। चंबा में दोस्तों आप देखें तो भरमौर और तीसा, ये वाला जो डिस्ट्रिक्ट है दिस इज चंबा डिस्ट्रिक्ट. फिर आप देखें तो दूसरा है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट, जहां पे सांगला वैली है, यहां पर आप देख सकते हैं। और तीसरा दोस्तों आप देखें तो कांगड़ा है। कांगड़ा में दोस्तों आप अगर देखें तो वो है बारा बंघल, बारा बंघल रीजन है जहां पर उगाना है। तो आइए इसको एक बार जल्दी से हम फोटो में देख लेते हैं तो आपको हमेशा के लिए याद हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, तो पहला हम देखेंगे चंबा डिस्ट्रिक्ट। चंबा डिस्ट्रिक्ट में दोस्तों हम बात कर रहे हैं ये वाला रीजन है। तो दोस्तों ये चंबा डिस्ट्रिक्ट है, इसी में हम बात करेंगे भरमौर और तीसा की। आप देख पा रहे हैं चंबा मैंने जूम करके आपको यहाँ पे दिखाया है, दिस इज चंबा. तो आइए चंबा में देखते हैं। तो पहला है Bharmour district, Bharmour region Chamba district के अंदर, तो यहां पे सैफ्रॉन उगाया जाएगा। दूसरा रीजन जो सिलेक्ट किया गया है दोस्तों वो है तीसा। तो आप देख सकते हैं ये है चंबा में ही तीसा।
तो तीसा आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो थोड़ा साइड करके देखते हैं तो आपको ये गांव भी दिखेगा जहां पे लोग भी हैं, घर भी आपको दिख रहा है। तो इस इलाके में भी सैफ्रॉन उगाया जाएगा। दूसरा है दोस्तों किन्नौर डिस्ट्रिक्ट। किन्नौर डिस्ट्रिक्ट दोस्तों आप देखें तो बिल्कुल ईस्टर्न कॉर्नर हो गया हिमाचल प्रदेश का, ये वाला रीजन है, एक तरफ उत्तराखंड है, दूसरी तरफ नॉर्थ में चाइना है, तो ये किन्नौर रीजन है। तो किन्नौर रीजन में दोस्तों आप अगर देखें तो सांगला, तो सांगला वैली है जहां पर उगाया जाएगा सैफ्रॉन, आप देख सकते हैं काफी ज्यादा पॉपुलेशन भी है। और तीसरा दोस्तों देखें तो चंबा के ही ठीक नीचे यहां पे कांगड़ा वैली है। दोस्तों इस कांगड़ा वैली में बारह बंगल, बारह बंगल रीजन है जहां पर तीसरा साइट होगा जहां पे saffron cultivation भारी मात्रा में की जाएगी। तो दोस्तों इसके बाद इंडिया saffron cultivation के लिए हमारी प्रोडक्शन काफी ज्यादा बढ़ने वाली है। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिए, चंबा में भरमौर और तीसा है, किन्नौर में सांगला है एंड कांगड़ा में, कांगड़ा वैली में बारह बंगल है। तो दोस्तों अगर आप देखें तो इसका एंड गोल, जो ऑब्जेक्टिव है, जो एक्सपेक्टेड आउटकम है इसके द्वारा, वो ये होने वाला है कि हिमाचल प्रदेश, ऐसी उम्मीद की जा रही है आने वाले दिनों में जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी को सुपरसीड कर जाएगी सैफ्रॉन प्रोडक्शन में। जम्मू कश्मीर से भी ज्यादा हम सैफ्रॉन प्रोडक्शन हिमाचल में करवाएंगे। और दूसरा, इतनी ही प्रोडक्शन होनी है, इसको भी हम इंक्रीज करते जाएंगे कि इंडिया सेल्फ सफिशिएंट हो जाए सैफ्रॉन प्रोडक्शन में, atmanirbhar हम बन जाएं, तो ईरान पे जो हमारी डिपेंडेंसी है वो कुछ कम हो सके। तो इस दिशा में काम शुरू हो चुका है। तो आपको याद रखना है सीएसआईआर की आईएचबीटी लैब हिमाचल प्रदेश में पालमपुर में है, जो कि ये काम को अंजाम देने वाली है। और बाकी जो डिस्ट्रिक्ट्स बताए वो डिस्ट्रिक्ट्स भी आपको याद रखने हैं। तो दोस्तों इसके साथ आज की क्लास यहीं पर समाप्त करते हैं। जब भी Unacademy आए यूज the code KC10, क्योंकि इससे आपको सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगा, बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे और जो गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करेगी। इसके सिवा दोस्तों इस वक्त हम most comprehensive UPSC test series आपको कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं एक साल या उससे अधिक की सब्सक्रिप्शन में। तो तीस हजार की टेस्ट सीरीज, अस्सी टेस्ट होंगे एक साल में, पचास प्रीलिम के टेस्ट होंगे, तीस मेंस के टेस्ट होंगे। दोस्तों आपको बता दूं यहाँ मेंस के टेस्ट में प्लस सब्सक्रिप्शन में भी आपको इवैल्यूएशन मिलने वाला है अगर आप टाइम पे टेस्ट सबमिट करें। तो दोस्तों ये हम कॉम्प्लीमेंट्री दे रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं। अगर आप एक साल का जीएस, एक साल का आइकनिक या उससे अधिक का भी ले तो भी, या जीएस ऑप्शनल कॉम्बो प्लस या आइकनिक कैसा भी लें तो उसके साथ हम आपको कॉम्प्लीमेंट्री ये टेस्ट सीरीज दे रहे हैं। तो इंतजार मत कीजिए, आज ही इस्तेमाल करें KC10 code का और Unacademy सब्सक्रिप्शन करें। इसके सिवा दोस्तों आपको और भी बेनिफिट्स हैं, महा सब्सक्रिप्शन ऑफर भी हम रन कर रहे हैं। तो एक साल का सब्सक्रिप्शन वैलिड टिल मेंस 2022 होगा, दो साल का सब्सक्रिप्शन एक्सटेंडेड वैलिडिटी यानी मेंस 2023 तक वैलिड होगा। इसके सिवा दोस्तों जीएस ऑप्शनल में बहुत ज्यादा डिस्काउंट्स भी चल रहे हैं, KC10 code का इस्तेमाल करेंगे और 10% यानी 35% जैसा डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो जल्दी से जाएं, जाके सब्सक्रिप्शन लें। इसके सिवा दोस्तों आपको UPSC ड्रीम भी चेज करने के लिए हम लोन्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं और साथ ही साथ दोस्तों 20 फिजिकल बुक्स भी प्रोवाइड कर रहे हैं। दो साल या उससे अधिक की सब्सक्रिप्शन ले तो one on one weekly personal mentoring भी हो रही है। आइकनिक एंड प्लस कोर्सेज अगर आप देखें दोस्तों तो दो साल की प्लस कोर्स की कॉस्ट है चौसठ हजार आठ सौ रुपए अगर आप KC10 कोड का इस्तेमाल करते हैं। आइकनिक सब्सक्रिप्शन अगर हम देखें दोस्तों दो साल की कॉस्ट है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए जब आप कोड KC10 का इस्तेमाल करते हैं। इसके सिवा दोस्तों ऑप्शनल सब्सक्रिप्शन की भी कॉस्ट आपको बता दूं, after using the code KC10 एक साल की कॉस्ट हो जाती है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए पर। दोस्तों एनी डे इस वक्त हम जीएस ऑप्शनल में कॉम्बो पैकेजेस में डिस्काउंट रन कर रहे हैं, तो जीएस ऑप्शनल कॉम्बो लें एंड मैक्सिमम बेनिफिट होगा, किफायती भी वही पड़ने वाला है। तेईस जून से नए बैचेस भी स्टार्ट हो चुके हैं, आप स्क्रीन पे जैसा देख सकते हैं। तो ये बहुत ही आइडियल टाइम है सब्सक्रिप्शन लेने का। फ्री टेस्ट सीरीज भी रन कर रहे हैं, तो KC10 कोड से इसे अनलॉक करें। और साथ ही साथ दोस्तों Unacademy कॉम्बैट स्कॉलरशिप टेस्ट भी रन हो रही है, KC10 कोड का इस्तेमाल करें और इसमें एनरोल करें। Thank you so much for joining, have a great day.